हाय गाइस, तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था ट्रांसफ़र ऑफ charges का पहला पार्ट कंडक्शन, और हमने आपको बताया था कि ट्रांसफ़र ऑफ चार्ज के तीन पार्ट्स होते हैं, कंडक्शन, इंडक्शन और रबिंग। तो आज हम उन बाकी दो पार्ट्स का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं इंडक्शन के बारे में। तो इंडक्शन का मतलब क्या होता है? इंडक्शन का मतलब होता है विदाउट कॉन्टैक्ट, मतलब किन्हीं दो ऑब्जेक्ट्स को बिना कॉन्टैक्ट कराए हम उनमें चार्ज का फ्लो कैसे कराते हैं। तो इसके लिए पहले हम, हमारे पास एक न्यूट्रल पार्टिकल है जिसे हमें इंडक्शन के द्वारा चार्ज करना है। तो मान के चलिए ये वो न्यूट्रल पार्टिकल है। हम्म। उसके बाद हम उसके पास पे एक चार्ज्ड पार्टिकल लाते हैं, हम उसके पास एक चार्ज्ड पार्टिकल लाते हैं। तो जैसे ही हम उस चार्ज्ड पार्टिकल को उसके पास लाते हैं तो ये जो न्यूट्रल चार्ज, जो ये न्यूट्रल पार्टिकल है, ये पोलराइज्ड हो जाता है। मतलब क्या होता है कि इसके जो निगेटिव चार्जेस हैं, जो निगेटिव चार्जेस हैं वो इस पॉजिटिव चार्जेस से अट्रैक्ट होंगे और जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो रिपेल होंगे। जैसा कि हमने पढ़ा था कि पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करते हैं और पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट करते हैं, ये हम सबने पढ़ा है। तो इस हिसाब से यहाँ पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। अब चूंकि जो चार्जेस हैं वो दो पोल्स पे डिवाइड हो चुके हैं, तो अब हम इसे क्या कहेंगे? पोलराइज्ड, पोलराइज्ड बॉडी। अब इस बॉडी पे चार्ज, चार्ज जो है वो पोलराइज्ड हो चुका है, लेकिन अभी भी ये बॉडी न्यूट्रल है क्योंकि अभी भी इसमें निगेटिव पॉजिटिव दोनों चार्जेस मौजूद हैं। अब हम क्या करेंगे, एक और न्यूट्रल बॉडी को इससे जोड़ देंगे, एक और न्यूट्रल बॉडी को इससे जोड़ देंगे। तो क्या होगा कि इसके पॉजिटिव चार्जेस इस बॉडी में फ्लो कर जाएंगे। कौन से मेथड के जरिए? कंडक्शन के जरिए, जिसे आपने पिछले वीडियो में पढ़ा था जब डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। तो ये जो पॉजिटिव चार्जेस हैं ये इस वाली दूसरी बॉडी में फ्लो कर जाएंगे। तो थोड़ी देर के बाद आपको क्या प्राप्त होगा कि जो चार्ज बॉडी है वो तो वैसी की वैसी रहेगी, लेकिन ये दोनों न्यूट्रल बॉडीज पे एक साथ अलग अलग चार्जेस आ जाएंगे। जैसे इस वाली बॉडी पर आ जाएगा निगेटिव चार्ज, क्योंकि इस बॉडी ने पॉजिटिव चार्ज का दूसरी बॉडी में ट्रांसफर कर दिया, और इस बॉडी पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, तो यानी कि इस जो ये जो मेथड है इससे आप दो न्यूट्रल बॉडीज को भी, दो न्यूट्रल पार्टिकल्स को भी एक साथ चार्ज कर सकते हैं। अब ये दोनों क्या हैं, चार्ज हैं, एक में निगेटिव एक में पॉजिटिव। इंडक्शन की एक और मेथड है और वो मेथड ज़्यादा सिंपल है। उसमें क्या करना होता है, हम एक चार्ज्ड पार्टिकल को एक न्यूट्रल बॉडी के पास लाते हैं तो वो न्यूट्रल बॉडी के चार्जेस पोलराइज्ड हो जाएंगे। फिर हम क्या कराते हैं, हम इसकी अर्थिंग करा देते हैं, इस बॉडी की अर्थिंग करा देते हैं। अर्थिंग करा देते हैं मतलब उसको अर्थ के साथ कांटेक्ट में ले आते हैं। और जब हम अर्थ के साथ कांटेक्ट में ले आते हैं तो हमको क्या मिलता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं जो अर्थ है वो क्या है, ओशियन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब अर्थ में इलेक्ट्रॉन्स ही इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं। अर्थ के साथ अगर आप किसी पॉजिटिव चार्ज को कांटेक्ट में लाओगे तो उसको बहुत सारे इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो अर्थ इसे बदले में इलेक्ट्रॉन्स देगा, जिससे कि ये पॉजिटिव चार्जेस आपस में कट जाएंगे। निगेटिव चार्ज में पहले से मौजूद हैं, ये पॉजिटिव चार्जेस इन इलेक्ट्रॉनों की वजह से कट गए, तो लास्ट में आपको क्या मिल जाएगा कि ये जो बॉडी है ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी। इस वाली मेथड से आप आप बॉडी को खाली नेगेटिवली चार्ज कर सकते हैं। तो ये था इंडक्शन मेथड का एग्जाम्पल। आप लोग इसे नोट कर लीजिए, आप लोग इसे नोट कर लीजिए, उसके बाद हम अगली मेथड पढ़ाते हैं। तो इंडक्शन विदाउट कांटेक्ट, एक चार्ज्ड बॉडी को एक न्यूट्रल बॉडी के पास लाना है जिससे वो पोलराइज्ड हो जाएगी, फिर पोलराइज्ड बॉडी से एक और न्यूट्रल बॉडी को कांटेक्ट में लाना है तो दूसरी न्यूट्रल बॉडी पे भी चार्ज आ जाएगा और दोनों चार्ज हो जाएंगी। पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट करते हैं, इसी वजह से नेगेटिव चार्ज के पास आया और पॉजिटिव चार्ज दूर हट गया। और दूसरी टेक्निक है अर्थिंग की, उसमें आप इस पार्टिकल की अर्थिंग करा देते हैं और अर्थ है ओशियन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अर्थ ही से इलेक्ट्रॉन्स देगा, इलेक्ट्रॉन्स में कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव नेगेटिव आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमें इस वाली बॉडी पे कौन सा चार्ज मिल जाएगा, नेगेटिव चार्ज। तो मुझे लगता है अब तक आप लोगों ने इसे नोट कर लिया होगा। अगर आपने इसे नोट नहीं किया है तो जब हमारी ये वीडियो बन जाएगी उसके बाद आप इसे दोबारा देख सकते हैं और उस समय आप इसे पॉज करके नोट कर सकते हैं। तो अब हम तीसरी मेथड की तरफ चलते हैं।
आप लोग तीसरी मेथड में जाने से पहले एक नोट लिख लीजिए। सभी लोग मेरे साथ ही एक नोट लिखिए कि conduction, conduction and induction, conduction और इंडक्शन जो है ये दोनों की दोनों मेथड्स किन पे काम करती है। अभी तक हमने देखा ऐसी बॉडी जिनमें पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज एक दूसरे आपस में ट्रांसफर हो सकते हैं, ऐसा ऐसा हो सकता है, तो इन बॉडीज को क्या कहा जाता है? कंडक्टर्स। हिंदी में कहें तो चालक, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होने देते हैं उन्हें कंडक्टर्स कहते हैं। तो ये थी ये दोनों मेथड्स। अब जो मेथड आएगी, यानी कि अब जो ये रबिंग मेथड आएगी जिसमें आप एक बॉडी को दूसरी बॉडी से रगड़ेंगे, तो इसके लिए आपको किन की जरूरत पड़ेगी? इंसुलेटर्स की। आप इस वाली मेथड से इंसुलेटर्स को भी चार्ज कर सकते हैं। अब रबिंग मेथड में होता क्या है, तो जो रबिंग मेथड होती है उसमें आप दो पार्टिकल्स को, कोई भी, जैसे बचपन में आपने एक रूलर, आप अपने बालों पे उसे रगड़ते थे स्केल को, तो उसे वो स्केल में, वो स्केल जो था वो छोटे-छोटे कागज के टुकड़ों को अपने ओर अट्रैक्ट करता था। तो उसमें इसका मतलब क्या हुआ कि उसमें एक चार्ज उत्पन्न हो गया। तो यही है रबिंग का कॉन्सेप्ट, जो कि इंसुलेटर्स को, क्योंकि बाल भी इंसुलेटर है और स्केल भी इंसुलेटर है, तो उनको चार्ज कर देता है। अगर मैं इसे आपको डायग्राम से समझाऊं तो मान लीजिए कि ये एक इंसुलेटर है, ये एक दूसरा इंसुलेटर है, ये दोनों आपस में, हम इन दोनों को आपस में रब कर देते हैं। तो रब करने से क्या होगा, रब करने से इनमें थर्मल एनर्जी प्रोड्यूस हो जाएगी। रब करने से इनमें थर्मल एनर्जी प्रोड्यूस हो जाएगी। तो इनके जो आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में फ्लो हो जाएँगे। ये जो थर्मल एनर्जी है ये उनके आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन्स को एक बॉडी से दूसरी बॉडी में फ्लो कर देंगे। मतलब एक बॉडी जो इलेक्ट्रॉन्स को ग्रहण कर सकती है और दूसरी बॉडी जो इलेक्ट्रॉन्स को दे सकती है, वो अपने उसमें से जो आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन्स है, क्योंकि उन पे इस बॉडी का जो फोर्स होता है वो कम होता है, तो इससे इस दूसरी बॉडी में ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये ट्रांसफ़र हो जाएँगे। तो इससे क्या हो जाएगा, अगर इलेक्ट्रॉन्स एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, दूसरी बॉडी में ट्रांसफ़र हो रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स में कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज। हम देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन्स इस बार, मतलब इस केस में इस बॉडी से इस बॉडी पे ट्रांसफ़र हो रहे हैं, तो इस बॉडी पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स में नेगेटिव चार्ज होता है और यहाँ नेगेटिव चार्ज की संख्या बढ़ रही है।
और इधर नेगेटिव चार्जेस की संख्या कम हो रही है तो यहाँ कौन सा चार्ज हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पे कौन सा चार्ज हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। हाँ, और एक और नोट लिख लीजिए आप कि जो, अ, चार्ज है वो हमेशा मास के साथ ही आता है। Charge always comes with mass, charge always comes with mass. अब ऐसा क्यों होता है मैं आपको समझाता हूँ। एक बॉडी से दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो रहे हैं और हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन्स का भी कुछ ना कुछ तो मास होता ही है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G, बहुत छोटा है लेकिन कुछ ना कुछ मास है। तो जब एक बॉडी से दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो रहे हैं तो साथ ही साथ उनका मास भी ट्रांसफर होगा, है ना। तो जिस बॉडी से दूसरी बॉडी में मास का ट्रांसफर होगा, उस इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होगा, उस बॉडी का मास कम होगा। भले ही उसका चार्ज पॉजिटिव होगा लेकिन उसका मास कम होगा क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन्स दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो गए। और जिस बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए उसका मास बढ़ेगा ऑब्वियसली, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन्स चार्ज के साथ साथ अपना मास भी ले जाएँगे। तो charge always comes with mass, but mass, अ, यहाँ हम ऐसा लिख सकते हैं कि बट इट्स नॉट सेम, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि इन द अपोजिट केस कि जब मास ट्रांसफर हो तो चार्ज का भी ट्रांसफर हो। मास और भी मेथड से ट्रांसफर हो सकता है। यहाँ हम चार्ज की बात कर रहे थे तो, लेकिन चार्ज के साथ जो है वो मास हमेशा ट्रांसफर होता है। तो हमें ये बताता है कि दो चार्जेस एक दूसरे पर कितनी फोर्सेस लगाते हैं, दो चार्जेस आपस में कैसे इंटरेक्ट करते हैं, coulomb's law. तो coulomb's law में की जो डेफिनेशन होती है वो ये होती है कि मैं इसकी डेफिनेशन को आपको टुकड़ों में समझाता हूँ। तो पहली हो जाएगी कि द इलेक्ट्रिक फोर्स, क्योंकि चार्जेस में कौन सी फोर्स लगेगी, इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रॉन्स पे लगने वाली फोर्स है। तो the electric force on the electric force on charges या one charge to another will be proportional to the multiplication, multiplication of the magnitude, magnitude of the charges, मतलब कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो प्रोपोर्शनल होगी charges के मैग्नीट्यूड के। यानी कि अगर हम ले लें एक चार्ज Q1, एक चार्ज Q2, तो उनमें जो फोर्स लगेगी वो क्या होगी, वो Q1 और Q2 के मल्टीप्लाई के प्रोपोर्शनल होगी। F is proportional to Q1 और Q1 into Q2। पहली बात समझ में आ गई। अब हम दूसरी बात करते हैं, दूसरी बात के बारे में बात करते हैं। दूसरी बात क्या है? दूसरी बात है कि the electric force, the electric force is inversely proportional, the electric force is inversely proportional to the distance, the distance और सेपरेशन, दूरी, the distance और separation between the charges, between the center of the charges, center of the point charges. ये फोर्स ज़्यादातर किन charges में काम करती है? पॉइंट charges में। तो the electric force is inversely proportional to the distance between the centre of the point charges. तो ये हो गई दूसरी, अ, अ, दूसरी बात। तो इससे हमें क्या मिलता है कि F is proportional to 1 by R square. Inverse, inversely proportional का मतलब क्या होता है? जैसे अगर कोई आपसे कहे कि ए बी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो उसका मतलब होता है कि ए वन बाई बी के इनवर्सली वन बाई बी के प्रोपोर्शनल है, मतलब उसका उल्टे के प्रोपोर्शनल। जैसे कोई भी चीज, यहाँ हमने कहा एफ आर के आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यानी कि F one upon R square के प्रोपोर्शनल है। यहाँ एक जगह होता है डायरेक्ट प्रोपोर्शनल, जहाँ वो सीधे के प्रोपोर्शनल होता है, और जो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसका मतलब उसके उल्टे का प्रोपोर्शनल। तो ये हो गया इक्वेशन 1, ये हो गया इक्वेशन 2। इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को अगर आप लोग जोड़ दें तो आपको एक तीसरी इक्वेशन मिल जाएगी, वो होगी कि F is proportional to Q one Q two upon R square. अब प्रोपोर्शनल हटाने के लिए हमें एक कांस्टेंट लगाना पड़ता है, प्रोपोर्शनल हटाने के लिए हमें एक कांस्टेंट लगाना पड़ता है, और यहाँ हम उस कांस्टेंट को कहेंगे के, के Q one Q two upon R square, K Q one Q two upon R square. Q होता है ये वाले पॉइंट चार्ज और ये क्यू टू हुआ ये वाला पॉइंट चार्ज, इनके बीच की दूरी आर।
और जो एक के है, ये जो एक के है ये होता है इस फोर्स का कांस्टेंट, और जो एक के है ये मीडियम पे डिपेंड करता है, डिपेंड्स अपॉन मीडियम। मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स की तरह नहीं है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स का जी था वो क्या होता है, यूनिवर्सल कांस्टेंट, वो कभी नहीं बदलता है। लेकिन जो एक के कांस्टेंट है, जो एक के है, ये मीडियम के, मीडियम पे डिपेंड करता है कि अगर आपका मीडियम वैक्यूम है तो आपके लिए के कुछ और होगा, अगर आपका मीडियम वाटर है तो आपके लिए कुछ और होगा, एयर है तो कुछ और होगा, सॉलिड है तो कुछ और होगा। मतलब हर जगह पे आपको अलग-अलग के का मान देखने को मिलेगा। इसके बारे में हम आपको डिटेल में तो अगले लेक्चर में बताएंगे। अभी मैं आपको इतना बता देता हूँ कि इस के का मान वैक्यूम में, इस के का मान वैक्यूम में कितना होता है, nine into ten to the power nine newton metre square upon coulomb square. आप लोग इसको नोट कर लीजिए क्योंकि ये बात के क्वेश्चनों में काम आने वाला है, और इन सब चीज़ों को भी नोट करना चाहें तो नोट, नोट कर लीजिए, नहीं तो पढ़ लीजिए। हम्म। Coulomb's law. The electric field on charges will be proportional to the multiplication of the magnitude of the charges. F is proportional to Q1 Q2. The electric force is inversely proportional to the distance between the center of the point charges. F is proportional to 1 by r square. तो इससे हमें मिल गया F is proportional to Q1 Q2 upon r square, F is equal to Q1 Q2 upon r square. ये Q1 है इसका, इस पॉइंट चार्ज का मैग्नीट्यूड, Q2 इसका, और जो ये K है ये मीडियम पे डिपेंड करता है। और वैक्यूम में इस के का मान होता है nine into ten to the power nine newton metre square upon coulomb square. ठीक है, तो यहाँ तक की बात हो गई। अब हम बात करते हैं इसी कूलॉम लॉ के फोर्स के वेक्टर फॉर्म की, वेक्टर फॉर्म की, कि इसे वेक्टर फॉर्म पे कैसे लिखा जाता है, इसे वेक्टर फॉर्म पे कैसे लिखा जाता है, वेक्टर फॉर्म पे। तो हम दो चार्जेस ले लेते हैं, एक हो जाएगा प्लस क्यू वन, एक हो जाएगा प्लस क्यू टू। एक की ओरिजिन से हम डिस्टेंस आर वन ले लेते हैं, आर वन वेक्टर ले लेते हैं, एक की ओरिजिन से डिस्टेंस आर टू वेक्टर ले लेते हैं, इनके बीच की डिस्टेंस को हम आर कह देते हैं। तो इनके बीच की जो डिस्टेंस होगी वो वेक्टर फॉर्म में दो साइडों को जाएगी, एक इस साइड को, एक इस साइड को। हम्म। तो इस साइड को जाने वाली डिस्टेंस ये माइनस ये होगी और इस साइड को जाने वाली distance R one minus R two होगी। तो इसका मतलब ये हो जाएगी R two vector minus R one vector vector form में, और ये हो जाएगी R one vector minus R two vector. और इनका जो मॉड होगा वो होगा आर के इक्वल, तो mod R is equal to mod R one vector minus mod R minus R two vector is equal to mod R two vector minus R one vector. तो ये है बात। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसे मान लेते हैं वन फर्स्ट चार्ज, इसे मान लेते हैं second charge. Force on one due to two निकालते हैं और force on two due to one निकालते हैं। तो force on one due to two कितनी होगी, वही K Q one Q two, यहाँ तक सेम, अपॉन आर स्क्वायर. यहाँ पर हम आर का मॉड लेते हैं तो मॉड आर का होल स्क्वायर। अब हमें इसे वेक्टर फॉर्म पे लेना है, तो हम जानते हैं कि जो वेक्टर फॉर्म होता है उसमें एक होता है यूनिट वेक्टर। तो अभी हम इसे यूनिट वेक्टर के रूप में लेते हैं, और किस दिशा की ओर, इस दिशा की ओर, क्योंकि जो एफ है, जो एफ वेक्टर है वो इस दिशा की ओर लगा है। तो जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो क्या बनेगा, R one vector minus R two vector का cap, R one vector R two vector. तो ये हो जाएगा यूनिट वेक्टर। फिर हम लिखेंगे के क्यू वन क्यू टू, आप भी मेरे साथ लिखते रहिए। तो अपॉन में आ जाएगा मॉड आर को हम R one minus R two vector का भी मॉड लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, तो हम इसे लिख देते हैं R one vector minus R two vector का मॉड। इसे हम लिख देते हैं R one vector minus R two vector. इसके नीचे वाले को हम क्या लिखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं यूनिट वेक्टर क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है ए वेक्टर अपॉन ए का मॉड, ए वेक्टर का मॉड, यही तो होता है यूनिट वेक्टर। आपने क्लास इलेवंथ में पढ़ा था, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप यहाँ पे देख लीजिए। यूनिट वेक्टर होता है vector upon mod of vector, तो ऊपर हमने लिख दिया वेक्टर अपॉन में उसका मॉड, तो इसका मॉड कितना होगा, यही तो होगा। तो इसे हम स्क्वायर भी है, आर का square R, R one minus R two के मॉड का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद ये दोनों सेम है तो इनकी घातें आपस में जुड़ जाएंगी, इसमें टू है इसमें वन, तो ये हो जाएगा mod R one vector minus R two vector का होल क्यूब, ऊपर पे आ जाएगा R one vector minus R two vector.
तो ये हो जाएगा F one two vector. F one two vector की हो जाएगी वेक्टर फॉर्म, और एफ टू वन वेक्टर आप इसी तरीके से निकाल सकते हैं कि Q one Q two upon mod R two minus R one, यहाँ R two minus R one हो जाएगा क्योंकि वो इस डायरेक्शन में काम करती है, तो mod R two minus R one vector और इधर क्या का होल क्यूब और इधर क्या आ जाएगा R two vector minus R one vector. तो ये हो गया एफ वन टू और एफ टू वन, ये वेक्टर फॉर्म हो गई। अब हम आपको बताते हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स से किस प्रकार से रिलेशन मतलब रिलेटिव होती है। तो हम आपको एक मिनट का टाइम देते हैं, उसमें आप इसे फटाफट से नोट कर लीजिए। वेक्टर फॉर्म कैसे निकाली हमने, फोर्स लगाई, फोर्स को यूनिट वेक्टर के रूप में लिखा, उसके बाद यूनिट वेक्टर को हमने vector upon mod of vector के रूप में लिखा, फिर मोड ऑफ वेक्टर्स का आपस में मल्टीप्लाई हो गया, ऊपर पे आ गया वेक्टर फॉर्म मतलब वेक्टर, फिर हमने उस वेक्टर से उसको इंटू कर दिया, तो ये हो गया आपका फोर्स की वेक्टर फॉर्म। तो अब हम लोग लेते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ इसका क्या संबंध होता है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स और ये फोर्स लगभग सेम ही दिखते हैं। कैसे? एफ ई वेक्टर क्या होता है, K Q one Q two upon R square. F G vector क्या होता है, G M one M two upon R square. लगभग सेम है, मतलब इनके लिखने का तरीका बिल्कुल सेम है। तो इनमें कुछ सिमिलैरिटीज भी होंगी, तो आइए अब इनकी सिमिलैरिटीज की बात करते हैं। इनकी जो पहली सिमिलैरिटी है वो ये है कि ये दोनों जो हैं वो आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, और इस लॉ को क्या कहते हैं, इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो both act along inverse square law, दोनों पे काम करता है, इस पे भी इस पे भी। दूसरी बात, ये दोनों के दोनों सेंटर ऑफ बॉडी से काम करते हैं। हम ग्रेविटेशनल फोर्स में भी पृथ्वी के सेंटर से लेकर मापते थे और इसमें भी हमें सेंटर से मापना होगा, तो इस हिसाब से हम लिख सकते हैं कि both acts along centre of body, centre of bodies.
तो ये दोनों इसकी सिमिलैरिटीज हैं, पहली इनवर्स स्क्वायर लॉ, दूसरी both acts along centre of bodies. अब इनका डिफरेंस लिख देते हैं। अब डिफरेंस तो हमें दोनों के अलग अलग लिखने होंगे, तो बीच में से एक लाइन खींच लेते हैं, ये वन वन, ये टू टू, ये एफ ई, ये एफ जी। पहला डिफरेंस इनका ये होता है कि जो एफ ई है, जो है उसमें चार्जेस कौन कौन से होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो इस हिसाब से फोर्स भी क्या क्या होती है, पॉजिटिव और नेगेटिव। अभी हम, हम इस पूरे लेक्चर्स, इन सब लेक्चर्स में केवल और केवल पॉजिटिव रूप में उनकी बात करेंगे, लेकिन फोर्स नेगेटिव भी होती है। और एफ जी केवल और केवल पॉजिटिव होती है क्योंकि मास तो नेगेटिव होता नहीं है। तो पहला डिफरेंस तो हो गया कि ये दो, ये होता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव और ये खाली पॉजिटिव होता है। उसके बाद जो एफ ई है वो मीडियम पे डिपेंड करता है, हमने देखा था ना उसका जो के है वो मीडियम पे डिपेंड करता है। तो इस हिसाब से पूरा का पूरा एफ चेंज हो जाएगा मीडियम के हिसाब से। वैक्यूम पे एफ अलग होगा, वाटर पे एफ अलग होगा, और जो एफ जी है वो इंडिपेंडेंट ऑफ मीडियम है, उस पर मीडियम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि जो जी है वो यूनिवर्सल कांस्टेंट है। आप कहीं का भी मीडियम लो, चाहे आप वाटर लो, चाहे आप, अ, वैक्यूम लो, चाहे आप पृथ्वी में देखो, चाहे आप चंद्रमा में देखो, सब जगह जो ये फोर्स है इस ये सेम रहती है। तो ये हो गए सिमिलैरिटीज, ये हो गए डिफरेंसेस। अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं इसी से संबंधित। ये क्वेश्चन है कि दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन है, two electrons are at R distance, find F E upon F G. दोनों का रेशियो निकालना है, ये और ये फॉर्मूले लगाने हैं। इसमें जो के का मान होता है हमने आपको पहले ही बताया था, nine into ten to the power nine newton metre square, newton metre square upon coulomb square. G का मान हमने आपको बताया था six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square upon K G square. ये के का मान है वैक्यूम के लिए, केवल और केवल वैक्यूम के लिए ये मान है, कहीं और पे इसका मान अलग ही आएगा। और ये जी का मान तो सब जगह सेम है, हम इसको वैक्यूम पे भी रख देते हैं। Two electrons are at R distance at vacuum.
अब आप लोगों को पता ही होगा चार्ज और इलेक्ट्रॉन कितना होता है, वन ई नेगेटिव। एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना नेगेटिव चार्ज होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. यहाँ पर आपको खाली उसका वो लेना है, <coughs> मॉड लेना है। उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन पे कितना मास होता है, वन एम ई। एक इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, एक इलेक्ट्रॉन का मास होता है nine point one into ten to the power minus thirty one K G. एक इलेक्ट्रॉन का इतना मास होता है, इतना चार्ज होता है, के इतना होता है, जी इतना होता है। क्यू वन क्यू टू दोनों में आपको यही मान रखना है, एम वन एम टू दोनों में आपको यही मान रखना है। तो हम ये क्वेश्चन आपको करने के लिए देते हैं, आप इस क्वेश्चन को खुद करना और हमें कमेंट बॉक्स पे इसका आंसर बताना। इसका आंसर हम इसके लिए आपको चार ऑप्शन दे देते हैं, आपको इसके मतलब ज़्यादा इसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, आप इसका लगभग लगभग का आपको इसका आंसर निकालना है। तो एक है ten to the power thirty nine, दूसरा है ten to the power forty, तीसरा है फोर्टी, तीसरा है ten to the power forty two, चौथा है ten to the power forty five. तो इनमें से आपको एक ऑप्शन चुनना है। अब हम लास्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं, जो कि है लॉ ऑफ सुपरपोजिशन। जब एक, जब दो से ज्यादा चार्जेस होते हैं, थ्री या मोर, थ्री और मोर, जब दो से ज्यादा चार्जेस होते हैं इसे हम कहते हैं लॉ ऑफ सुपरपोजिशन। जब दो से ज्यादा चार्जेस होते हैं तो इसको हम कुछ ऐसे दिखाते हैं कि पहले हम पहले पहली कंडीशन की बात करते हैं, पहले जब दो ही चार्जेस थे क्यू वन और क्यू टू, तो क्यू वन पे एफ नेट कितना लगता था, मतलब कुल मिला के कितना फोर्स लगता था। क्यू वन पे एफ नेट लगता था K Q one Q two upon R square में पीछे पड़ा है, यहाँ पर एक ही है। अब दूसरी condition Q two Q one, एक क्यू थ्री भी आ गया यहाँ पर, तीनों पॉइंट चार्जेस हैं। अब हमें बताइए कि F net at Q one कितना होगा। तो जब ये क्वेश्चन आता है तो इस क्वेश्चन पे हम लोग क्या करते हैं कि Q1 पे Q2 के द्वारा लगने वाली फोर्स और Q1 पे Q3 के द्वारा लगने वाली फोर्स का हम वेक्टर सम कर देते हैं। तो F2 वेक्टर हम यहाँ पे Q2 के द्वारा को F2 वेक्टर कह देते हैं और Q3 के द्वारा को F3 वेक्टर कह देते हैं। इनका वेक्टर सम करना है हमें, तो वो होगा Q1 का एफ नेट। एक और नोट आप लिख सकते हैं कि In the presence of Q three, in the presence मतलब क्यू थ्री की उपस्थिति में, in the presence of Q three the force of Q two, मतलब क्यू टू के द्वारा लगने वाली फोर्स, ये एफ टू जो इतनी है, यही है F two, the force of Q two does not change, कभी भी नहीं बदलती। In the presence of Q three the force of Q two does not change, कभी भी नहीं बदलती है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे क्यू थ्री लग गया तो क्यू टू की फोर्स बदल जाएगी। तो ये है लॉ ऑफ सुपरपोजिशन। अब इसके बस एक दो सिंपल से सवाल लेते हैं, उसके बाद इस वीडियो को बंद करते हैं। पहला सवाल ये है, एक ट्रायंगल है, ये है ए पॉइंट, ये है बी पॉइंट, ये है सी पॉइंट। ए पॉइंट पे है plus Q charge, B point पे भी है plus Q charge, C point पे भी है प्लस क्यू चार्ज। हमें बताना है, हमें बताना है कि सी पॉइंट पे, इस पॉइंट पे ए और बी, मतलब इस सी पॉइंट पे कुल मिला के एफ नेट कितना है। तो हमको बताना है एफ नेट ऑन सी। आप लोग पहले इसे खुद से ट्राई करना। और ये है इक्विलेटरल ट्रायंगल 60 डिग्री वाला, तीनों सेम 60 डिग्री। अब आपको बताना है कि सी पे एफ नेट कितना होगा। आप इसे खुद से ट्राई कीजिए। आपको बस ए से सी पे लगने वाला फोर्स निकालना है। उसे आप कैसे निकालेंगे, इन दोनों का मोड का मल्टीप्लाई अपॉन इनके बीच की दूरी है ए, हाँ, और इस तो आपको इनके बीच की फोर्स निकाल लेनी है। हम्म, और बी के द्वारा भी सी पे लगने वाली फोर्स आपको निकाल लेनी है। तो देखिए ए बी मतलब ए और सी दोनों क्या हैं, दोनों क्या हैं, पॉजिटिव चार्जेस हैं। ए सी दोनों पॉजिटिव चार्जेस हैं, तो ये आपस में क्या करेंगे, रिपल्स करेंगे। सी पे इस साइड को फोर्स लगेगी और फोर्स कितनी होगी, force from A will be K, दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है तो हम लिख सकते हैं क्यू का स्क्वायर अपॉन दूरी है ए, ए का स्क्वायर, सिंपल। उसके बाद बी सी ये भी पॉजिटिव है तो ये भी रिपल्स करेगा, ये इस साइड को आ जाएगा, ये है एफ ए, ये है एफ बी, तो एफ बी भी वही होगी क्योंकि ये भी क्यू है, ये भी क्यू है और दूरी भी ए है, तो ये भी हो जाएगी के क्यू का स्क्वायर अपॉन ए का स्क्वायर। दोनों सेम है, इन दोनों को हम मान लेते हैं एफ, सिंपल एफ, कैलकुलेशन में आसानी होगी।
अब हम देखते हैं इनके बीच का एंगल कितना है। वेक्टर सम के लिए हमको बीच का एंगल भी देखना होगा। ये एफ वन, ये एफ ए वेक्टर, ये क्या है, एफ ए वेक्टर है, ये एफ बी वेक्टर है। वेक्टर सम के लिए हमको इनके बीच का एंगल भी देखना होगा। तो अगर ये एंगल 60 डिग्री है, ये एंगल 60 डिग्री है, तो ये एंगल ऑटोमेटिकली कितना हो जाएगा, 60 डिग्री। तो इन दोनों के बीच का एंगल है 60 डिग्री। तो एफ नेट आप कैसे निकालेंगे? एफ नेट का फोर्स क्या, एफ नेट का जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, आर की इक्वेशन क्या होती है? अगर आपको ए और बी का वेक्टर सम आर है मान के चलिए, तो उसका अगर आपको मान निकालना है तो उसके लिए क्या इक्वेशन होती है, R is equal to under root A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, उसके बाद उनका बीच का एंगल कॉस थीटा। तो इससे आप आर निकालते थे, हमने पिछले ईयर पढ़ा है, लास्ट ईयर में पढ़ा है हमने। तो यहाँ पर हम एफ नेट भी उसी तरीके से निकालेंगे। यहाँ हमने एफ नेट को अभी अपनी सुविधा के लिए मान रखा है एफ, तो इस हिसाब से ए हो जाएगा एफ का स्क्वायर, बी भी क्योंकि एफ बी भी हमने एफ ही मान रखा है तो बी भी हो जाएगा एफ का square plus two F F, F into F, F का square cos sixty degree, theta sixty degree, कोण थीटा सिक्सटी डिग्री। अब कॉस थीटा का मान कितना होता है, वन बाई टू, तो cos sixty degree one by two है, इसको मैं आपको थोड़ा जल्दी समझाता हूँ। Cos sixty degree one by two हो गया और ये टू है, one by two into two one, cancel out हो जाएंगे। एफ का स्क्वायर, एफ का स्क्वायर, एफ का स्क्वायर, कितने एफ हो गए, तीन, कितने एफ के स्क्वायर हो गए, तीन, थ्री एफ स्क्वायर। एफ का स्क्वायर को हम रूट के बाहर ला सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम एफ एफ रूट थ्री, ये हो जाएगा इसका आंसर। अब दो और सवाल करते हैं, उसके बाद इस वीडियो को बंद कर देते हैं। तो आप लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अब हम लेते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में हम अभी तक हमने ट्रायंगल लिया था, अब हम एक, अब हम एक, अब हम एक स्क्वायर ले लेते हैं, एक स्क्वायर ले लेते हैं। इस स्क्वायर की चार साइड्स होंगी, A B B C D.
इस बार हम पॉजिटिव नेगेटिव का खेल खेलेंगे। तो हमें निकालना है ए पे कितना होगा एफ। ए को हम मान लेते हैं माइनस क्यू, इसको हम मान लेते हैं प्लस क्यू, इसको भी हम मान लेते हैं प्लस क्यू, इसको भी हम मान लेते हैं प्लस क्यू। तो आपको बताना है कि एफ नेट एट ए कितना होगा। दूरी है ए, आपको यहाँ इस डिस्टेंस की भी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इनके बीच की दूरी तो ऐसे ही नापोगे ना आप। तो ये दूरी है ए रूट टू। अब आप पहले एफ ए एफ डी निकाल लो, डी के द्वारा एफ पे लगने वाली फोर्स, उसके लिए दूरी है ए। फिर एफ बी निकाल लो, डी के बी के द्वारा ए पर लगने वाली फोर्स, उसके लिए दूरी है ए। और लास्ट में आप एफ सी निकाल लो, जिसके लिए दूरी है ए रूट टू। तो F net at capital A, यहाँ पर आपको माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, आप इसे प्लस ही लेना, हम खाली मैग्नीट्यूड ना कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे क्या लोगे, क्यू का स्क्वायर ही लोगे, ठीक है। जो है वो फोर्स को आप लोगे के क्यू का स्क्वायर अपॉन दूरी जितनी है, यहाँ पर ए है, कहीं पर आर है, मतलब कहीं पे ए रूट टू है, तो उस हिसाब से आप ले लोगे फोर्स के लिए। पहले एफ डी निकालो, फिर एफ बी निकालो, फिर एफ सी लास्ट में निकालो। एफ डी और एफ बी को जोड़ोगे तो शायद इसी एंगल पे आएगा, तो ये दोनों आपस में सिंपली जुड़ जाएंगे, बस। तो चलिए अब इसका आंसर निकालते हैं। तो एफ नेट ए कितना होगा, F D vector plus F B vector plus F C vector, F D F B F C. अब एफ डी और एफ बी को हम एक ब्रैकेट में ले लेते हैं, क्यों? क्योंकि जब हम इन दोनों का सम निकालेंगे तो ये बीच से ही जाएगा, 90 डिग्री का एंगल है बीच में, तो 90 डिग्री कट के कितना हो जाएगा, हाफ, 45 डिग्री। क्योंकि जो एफ नेट होता है ना, जो एफ नेट होता है वो दोनों वेक्टरों के बिल्कुल बीचों बीच से जाता है। यह है F D vector, F D vector. तो जो एफ नेट होता है वो दोनों एफ के बिल्कुल बीचों बीच से जाता है, अगर वो दोनों एफ सेम है, इक्वल है। तो यहाँ पर तो दोनों एफ सेम ही है, इक्वल ही है। कितना मान है उनका, के क्यू का स्क्वायर अपॉन ए का स्क्वायर। तो यहाँ पर हम सिंपली एफ ले लेते हैं, एफ ले लेते हैं प्लस एफ सी का मान हम निकाल लेते हैं, वो कितना होता है, के क्यू का square upon A root two है। ए रूट टू का whole square, A root two का whole square two A square, root two का होल स्क्वायर कितना होता है, root two into root two, बराबर रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कट जाता है, ये आ गया टू, तो के क्यू का स्क्वायर अपॉन टू ए का स्क्वायर। अब जब आप इन दोनों का वेक्टर सम निकालोगे, मतलब के क्यू का स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर का जब आप वेक्टर सम निकालोगे तो कैसे निकालोगे? इससे पहले आप एफ ले लो, अभी खाली एफ ले लो, तो एफ का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर प्लस टू एफ का स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम है तो हम एफ इंटू एफ कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था R is equal to under root A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos theta. A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos theta. इस फॉर्मूले से आप आर निकाल सकते हैं। तो ए बी दोनों सेम है तो हमने स्क्वायर लग दिया, तो टू एफ का स्क्वायर कॉस कितना है नाइन्टी डिग्री, हम जानते हैं कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो होता है, तो ये वाली टर्म तो जीरो हो जाएगी। अब बचे दो एफ, ये तो जीरो हो गया ना, तो बचे दो एफ, दो एफ के स्क्वायर, तो हम लिख देंगे टू एफ का स्क्वायर, इसे हम लिख सकते हैं एफ रूट, क्योंकि टू अंदर रह जाएगा, टू किसी का स्क्वायर नहीं होता है तो किसी से रूट नहीं कटेगा, एफ का स्क्वायर एफ का स्क्वायर होता है तो इस स्क्वायर से ये रूट कट जाएगा और आ जाएगा एफ रूट टू। अब हम एफ का मान रख सकते हैं, एफ का मान कितना है, के क्यू का स्क्वायर अपॉन ए का स्क्वायर रूट टू, इतना ही है ना एफ का मान, इसे आप रख सकते हैं। उसके बाद आपको इसे सिंपली ये जो सी वाला एफ है इसमें जोड़ देना है, क्यों? क्योंकि ये इन दोनों के बीच से जा रहा है और 90 डिग्री के बीच का एंगल कितना होता है 45 डिग्री, और ये एंगल भी 45 डिग्री है, क्योंकि स्क्वायर के स्क्वायर का जो विकर्ण होता है वो कहाँ पे कितना एंगल पे होता है 45 डिग्री पे। तो आप इन्हें सिंपली जोड़ सकते हैं, इसमें कोई वेक्टर सम करने की जरूरत नहीं है। ये आया है और ये आया है, इन्हें आप जोड़ लो, के क्यू का स्क्वायर अपॉन टू ए का स्क्वायर प्लस के क्यू का क्यू का स्क्वायर ए का स्क्वायर रूट टू, बाहर ले लो के क्यू का स्क्वायर ए का स्क्वायर, अंदर ले लो one by two plus root two. ये सेकेंड क्वेश्चन, और अब एक लास्ट थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसमें फोर्सेज आपस में कट भी जाएंगी। सबसे पहले एक स्क्वायर बनाइए, एक छोटा सा स्क्वायर बनाइए। इस बार हम उसके सेंटर की बात करेंगे, उसके सेंटर पे हम ले लेते हैं चार्ज क्यू, चार पॉइंट हो गए ए बी सी डी।
इस पॉइंट पे चार्ज माइनस क्यू, इस पे प्लस क्यू, इस पे भी प्लस क्यू, इस पे भी प्लस क्यू। हमको बताना है F net at Q, F net at, बताइए क्या करेंगे। F A plus F, F A vector, F B vector, F C vector, F D vector को जोड़ देंगे। अब मैं आपको जरा सा बता देता हूँ कि डायरेक्शन क्या होंगी, फिर आप इसे ट्राई कर लीजिएगा। एफ ए वेक्टर की डायरेक्शन इस दिशा में होगी क्योंकि ए भी प्लस है, ये भी पॉजिटिव है, तो एफ ए की डायरेक्शन ये होगी, ये हो जाएगा E A, E by A, E A vector. अब सी नेगेटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट, तो ये भी अपनी तरफ कोई खींचेगा, तो ई सी वेक्टर की डायरेक्शन भी यही हो जाएगी, दोनों की डायरेक्शन सेम है। एफ डी वेक्टर उल्टा दूसरी तरफ फेंकेगा क्योंकि ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, ये हो जाएगा एफ डी वेक्टर, और एफ बी वेक्टर भी सेम फोर्स से ही डायरेक्शन में फेंकेगा। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस सेम ही है। डिस्टेंस कितना मान लेते हैं हम, मान के चलो सबसे मतलब डिस्टेंस एक साइड से मान लेते हैं आर है, तो सब साइड से मतलब डिस्टेंस आर ही है। तो ये दोनों फोर्सेस बराबर हैं और अपोजिट हैं, तो बराबर और अपोजिट फोर्सेस आपस में कैंसिल हो जाएंगी। ऐसे ही तो होता है ना, अगर आप प्लस चार लें और माइनस चार लें, उनको आपस में जोड़ें तो जीरो हो जाता है, तो ये दोनों कट जाएंगी क्योंकि अपोजिट हैं, एक दूसरे के नेगेटिव में है, तो कट जाएंगी। अब बात आती है ई सी ए की, दोनों एक डायरेक्शन में है, तो आप निकाल लो, सॉरी ई सी नहीं, F C, F C, F C और एफ ए, फोर्स को एफ से रिप्रेजेंट करते हैं, तो F C plus F A निकाल लो, दोनों सेम ही होगी। के क्यू का स्क्वायर अपॉन आर का स्क्वायर, नहीं इसमें अलग अलग होंगी क्योंकि यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे कैपिटल क्यू है, तो यहाँ पे हो जाएगा K Q Q upon R square, यहाँ पे भी K Q Q upon R square, दोनों एक ही डायरेक्शन में लग रही हैं तो सिंपली जुड़ जाएंगी। ये जाएगा two K Q Q upon R square. तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। Thank you. अब मिलते हैं अगले वीडियो में, जहां हम आपको बताएंगे परमिटिविटी एंड रिलेटिव परमिटिविटी के बारे में।
बहुत ही।